Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बच्चे के पजामे से ये ऊनी गर्म पजामा है तो इस पजामे से मैं आपको बड़ों के लिए यानी कि अपने लिए एक बहुत अच्छा सर्दी वाला आइटम बनाना बताऊंगी। उसके लिए हमने इलास्टिक को हटा करके इसको सीधा कर लेना है। अब बीच में से इसकी कटाई कर देंगे। फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आती है तो शेयर प्लीज़ ज़रूर करें। इसको बीच में से हमने कट कर लिया है। अब हम इसको एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और ये जो नीचे की सिलाई है इसको काट करके हटा देंगे। अब हम इसमें से नीचे की साइड से नौ इंच पे एक निशान लगाएंगे दोनों साइडों में और यहाँ से कट कर लेंगे कपड़े को। अब यहाँ पे साढ़े चार इंच पे एक निशान इधर से लगाएंगे और साढ़े चार इंच पे यानी कि फोर एंड हाफ पे दोनों साइड से निशान लगा करके इसको हमें सीधा करके कट कर लेना है। और दोस्तों, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इन दोनों को हमने एक बराबर काट लिया। अब हम इसकी सिलाई शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके ऊपर की साइड से पाँच इंच तक सिलाई करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, पाँच इंच पे निशान लगाएंगे और इसका सीधा सिलाई कर देंगे। यहाँ से इसको डबल सिलाई करके अच्छे सेपरेट कर देंगे। अब हम इसको इस तरीके से सीधा करते हैं ऐसे। अब इसमें आगे की साइड में दोनों साइड से यहाँ पे हमने डेढ़ इंच पे एक निशान लगाया है और इसको राउंड कर देंगे। अब गोलाई देंगे इसको और दूसरी साइड में भी इसी तरीके से गोलाई देंगे। अब बीच में डेढ़ इंच के अंदर तक निशान लेंगे। अब इसके ऊपर से सिलाई लगा देंगे, इसको अंदर दबा देंगे जो सिलाई वाला कपड़ा ऊपर दिखाई दे रहा है, और फिर इसको वापस ऊपर की साइड ले जाएंगे और जो हमने निशान लगाया उसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। अब ये जो इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा रह गया उसको काट करके निकाल देंगे इस तरीके से। और दोस्तों ध्यान रहे, इसमें सिलाई से बिल्कुल सटा के हमें कपड़ा लेना है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। ये हम अपने लिए मोज़े बना रहे हैं, काफ़ी अच्छे गर्म रहते हैं ये और बनाना भी इनको बहुत आसान है। अब हम ये एडी की साइड में जो सिलाई है, खुला कपड़ा है, इसमें सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे फिर से डेढ़ इंच का एक निशान लगा करके उसको राउंड करेंगे और ऊपर तक सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगा लेने के बाद अब हम इसको सीधा कर लेंगे।
और अब एक तिरछी पट्टी में से कपड़ा लेंगे, इसको डबल करके चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे। जैसे आप देख रहे हैं मैंने सिलाई लगा दिया है। अब इसको बीच में से इधर से सिलाई करना शुरू करेंगे। ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा हमारा मोजा बन करके कुछ ही मिनटों में तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम दूसरे को भी सिल लेंगे। इसमें बस ध्यान रखें कि अलग-अलग पैरों का अलग-अलग हमें नाप लेना है। इसमें ये दूसरा भी बन गया है, इसके ऊपर भी सेम तरीके से कपड़े को अटैच कर देंगे। और दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इसको दूसरे को भी हमने इसी तरह से सिलाई कर दिया है। सेम तरीके से ही दोनों बनेंगे।